मुझे दोस्तों अपने कंटिन्यू करते हैं कि दीचर इस एकट पर इससे पहले का चर्चा में रखता है वगाई डीचर इसाइट इस्ट इसमें पर मतलब ही होता हैि अगर है रहे अगर क्राइट माद इसमेंद आप पर at the same price as their nominal value that is if a debenture with a nominal value of rupees 100 is issued at par the company receives 100 the accounting entries would be when cash is received bank account to debenture application when excess money is refunded or adjusted so debenture application to bank account to debenture allotted it's similar fashion when debentures are allotted debenture application to 9% debenture from allotment money being called debenture allotment to 9% debenture allotment allotment money receive as a bank to debenture allotment debenture call money being called debenture call to 9% debenture call money being called bank to debenture call so it becomes same as their family shares in the report so just question number 6 so just question number 6 Simmons limited issued 1,12,12% debenture of 100 ish at par payable in full on application by first paper Simmons limited issued 1,12,12% debenture of 100 ish at par payable in full on application by first paper the bank the bank called the first paper bank so 1,12,12,12,12,12,12,13,13,13,15,15,16,16,16,33,24,23,23,22,25,13,25,13,13,20,14,9,1,12,16,22,14,13,14,14,24,16,15,16,14,16,17,15,17,15,18,14,14,17,14,23,24,17,17,15,14,16,18. तो जितना पैसा एक्स्ट्रा का तो रिपन दोगाई है 12% डिबंचर एप्लिकेशन को 12% डिबंचर रखना है और और क्या करना है पताइए मुझा तो उनकी सारे के सारे पैसे एक साथ आगाई है और कुछ काम करने के बचा है ने तो बैंचर इस उठ प्रेमियम इकितो सर्टपाई साथ इस लिए आख प्रेमिट लिए टेट प्रेमिट रखर पाही साथ लेकित बैंचर स्टे डिटेट ट्रेट एक्रेट रख लिए डिटेशन है जो अधिग्र को फिसे डीजिए अब तम लो मेरे पास एक राखेश ने अगर बैंक में तमा पर बैंक लो जो फिर अग्याज अग्ये इसी कंपणी है जो जो बोड़ेंग की आट परसंट रिंप्ट में यहां दे लिए कि साल में मिलेगा पांची का और लेट से यह 10 परसंट यहां मेरे को मिलेगा 10 पांची का और सौर्ब्या का डिवेंचे इंटी 1 थाउज़न तो अगर यह मेरे से 10 परसंट प्रीमियम भी मांगा है इसको दोस्ट होगा है मैंने दस हज़ार के एक्स्ट्राइब अब क्योंकि यह बैंक्स से पांच के लिए दस दे रहा है तो एक्स्ट्राइब दस हज़ार था तो मेरा एक दो साल में में मेक अप हो जाएगी तो कि पांच हिजार मेरा मेक अप हो गया फर्स्ट्राइब कि पांच हिजार का अपांच सब्सक्त ऐसे बाइड पर 10 यह तो dosom तो साल में मेक अपो जाएगा की सरा साल से मेरे को कि पांच पर्सेंट के जगार दस परेंट की की सरा साल से मेरे को फेड़ा लग अखिटत इसले तिर को बहुंए सांसरे मेंअ एक ये अजय ये वै करेंज मेषट कुछा देदिसे एकटव में थागा टू आना निरगंगा शद कि एक है सबांड जकुदित थानन जवाल हाई वर नमीज डिकटवामर होता इसो डेंबने का मतलब यह है कि 12% डेंचर वर्कोर आणने के तो 100 हो इंदर चांपया में रार के दिविए यहां और यहां होता कि एक सो दस रुक्या में बाराग ज़ा हुआ है और वैसे निट इंपक्त दिखा जाए तो बारा डिवाइड़ बाइस तो दस दस टिलगबुर्ट लगभग 10.92 कि थेट थेट 14 तो प्रीमियूम देने के बाद भी 12% के जगा मेरा को नेट 10.91 मिल रहा है बट बैंक में अगर मैं दूँ पैसे बैंक में को 8% दे रहा है या 7% दे रहा है तो भी मेरे लिए नाफा का सौधा पर अब प्रीमियूम जो आ रहा है वो कहां जाएगा the premium on debenture is credited to security here debentures are covered in the definition कि अपर रख पर अ कि अपर रख यह था रख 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 यह सक्कुरूरिट टॉपर लिए सब्सक्र रख पर रख रख यह थेस्टूरिटिश्टिट इन कैसे खर्च कर सकते हैं कि अभी तक तो हम लोगों को यह भी समझना आज है कि अधिक पैसे प्रेमियम में चला जाए और जो रूल है की का सिंसरी पार्ण शिर्ण को आप नोड़ आज को से जोड़ान को लिलर करें कंतर UP आप डेलिग Ph și O कि अधिकशन रूलब आज पारो कर निषांगी खालंगाjes after लुट प्रेथ नियुट है रडिऎ झार।्प रड़ अधिक्कट निंग एंग्रेख्प efecto bank कांशाakah रहा है तो इस हम वीज़ के बच्चे इशे हुग है? rozमा जैसा आधान अमक्त यह से वैंक आखान, साह लिए लिए खुछा, मैंत विन है थो आधान, सुम्हा है दो दो कि एंजेसलेजिन विए के सो यह आरा है यह कहां आरा यह बैंक कॉपना कुछ आपके हाथ ने पर नगत हमें जळा है सेख्युठ भी मनी रषीव रॉन डिपकर देख्युन इंक्डबिन डिपकर गेंगनन डिपकर देख्यों दिर डिर दिर और एकांक इसे कiegenवा। अबन्खें पर बॉपकिष्टर आॉजिग अवें अबनाव। पर दिर आपलिगेंड लगी क्वैशी को द screens दिर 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 आम में के दिर बॉपकिशू विजन जुए कि अंप्रोपट कि असाया कि不對 इछ इशेवाज कि इशए सबैकल सेविग तक इशो कि कि अ सबएक वाजब कि всाबन चास्ट संथर्ब हुआ बनाओ хочу पनुआ अपर अपर मेंघे, लाग जसित है अे अभर, आब रोर dużoות को आविरीजिप लोगे पर लिए-लो अवैरीं अपरियो लिए कमन पर लिए लिए दिटनित को अभी कुछ देर पहले हमने देखा इस तौर्वे अगा डिवेंटर शिक्स दस्त में इस्यू होगा और हम गोर रहें से कि यह 12% डिवेंटर तो इसका नेट इंपक्ट आइगा 10.9 अब अगर लिए वर तौर्वे अगा डिवेंटर इस्यू करेंगे नग्दर इस्यू करेंग अधिक गुश्देर चाने इस्का इंपक्ट वैल्पक्त विवेंटर से ज्यादा आएगा वेल गार्शल से तो मिल इस्काउंट में अगर डिवेंटर मिल रहा है तो इंवेस्टर को मजा आएगा औरे बहुत मजा है 12% डिवेंटर है बैट डिसकाउंट में तो ऴltन नेट इफेक्ट जो है और जदा आए तकी एग। इस और जो एक और भीजी तक इसानगु जो एए, गवेश्ट आए। इस तो हम उस नहीं आ गजैर तो कुछ इस बोके आगे जो प्लबार गज़ कर दिए क्यों कर दो क्यों चाहिए इस बेंच बेंच बेंचे अट इसकांट When the market rate of interest is higher than the debenture interest rate Like share, debenture's account is credited with the nominal value The difference between the nominal value of the debenture and the cash receipt Nominal value 100 Rs. Cash is 90 Rs. 10 Rs. 10, what is the difference between the discount on the debenture account Where will we transfer, where will we transfer In the subsequent years, the discount on the issue of debenture Subsequent means later, later on, later years Discount on issue of debentures is written off proportionately by charging to the statement of profit and loss It is considered a normal practice to amortize discount on issue of debentures over a period of benefit Normally 3 to 5 years If you want to know that if you have 5 years of debenture, then 10 Rs. 10 Rs. 10, what is the loss? पाउस हुआ है, उसको 5 साल में अपने लोस को दो-दो रूप्या करके profit and loss में डालेंगे, बस इतना सही बात है तो कोई दिक्कत नहीं आना चाहिए समझने में ठीक है कहीं दिक्कत नहीं आना चाहिए अगर मैं आपको और अच्छे से समझाओं कि हो क्या रहा है चलो मेरे ख्याल से इसमें और ज्यादा अच्छा से समझने का कुछ नहीं है दस रुपिया का डिसकाउंट पांस साल तो दो दो रुपिया करके प्रॉफिट अन लॉस में लेके जाएंगे अब अब अपने देख लेते हैं अकाउंटिंग एंट्रीज वन क्याश इस रिएकिव बैंक अकाउंट पु दिवेंचर अप्लिकेशन अकाउंट अब क्योंकि दिसकाउंट में है ये डिसकाउंट अन इश्यू अफ दिवेंचर अकाउंट चीख है? चीवी जीपोतं है? 2. आपिए पर ढूटकुट In fact, the discount on issue of debentures is considered as incremental interest expense the true expense net borrowing cost for a particular accounting period is therefore the total interest payment plus the discount return-off छीख बात है सही बात है so true interest 100 रुप्या पे 10% अगर हम दे रहे हैं तो 10 रुप्या जो हमारा है वो खर्चा है बट हम तो 90 रुप्या लिये थे और लेट से 5 साल के लिए है यह तो हर साल 2 रुप्या का लॉस और है so 10 प्लस 2 तो 12 रुपीज is the basic actual interest तो कहने को 10 रुप्या है बट 12 रुप्या हो जा रहा है so simple है अभी तक तो I don't think कहीं पर भी कोई complicated है कुछ complication होना भी नहीं चाहिए आपके दिमाग में बहुत अराम से slow and steady चल रहे हम लो इलुस्ट्रेशन नमबर 7 देखिये X Limited issued 1,12,00,00 debentures of 100 each at a discount of 10% payable in full on application by 31st May 2017 applications were received for 1,20,00 debentures debentures were allotted on 9th June 2017 excess monies were refunded on the same date past necessary general entries also show necessary ledger account कोई दिकत नहीं दिखा देंगे भी आईए 31 माई का बात है bank में आया 120 इंटू नपे 1080 ठीक है एक सो बीस रुपिया बेसिकली कम आया है जीरो स्कूम इग्नोर कर रहे हैं आप कॉंसेप्स को पर ध्यान दीजिए तो 12 परसेंट डिबेंचर अप्लिकेशन तू बैंक अकाउंट बीस इंटू नपे इस इतना पैसा वापस कर दिया हमने 12 परसेंट डिबेंचर अप्लिकेशन अकाउंट डिसकाउंट अउन इस्चू अउफ डिबेंचर अज़ यह बेसिकली डिसकाउंट को हमने यहां डाल दिया इस लेजर बोला था तो लेजर देख लीजिए बैंक में पहले पैसा आया इतना पैसा हमने वापस कर दिया इतना ठीक है, so ultimately पैसा इतना रहे गया, 12% debentures account, 9 तरीक को, by 12% debenture application, 9,000, by discount, 1,000, balance, 10,000 एप्लिकेशन में जतना पैसा आया, उसके बाद वापस कर दिया हमने, और बाकी हमने debentures allot कर दिया है, discount, खर्चा होगी है हमारे जी, so I guess, कहीं पर भी कोई दिक्कत किसी को नहीं आनी चाहिए, issue of debentures as collateral security, कुछ कुछ नए नए चीज हम लोगों को देखना है, बट हम लोग घबराएंगे नहीं, हम लोग देखते चलेंगे, कोई दिक्कत नहीं है, collateral security का meaning क्या है, security का meaning क्या है, पहले तो यह बताईए, सर हमको तो यह मालूम है, मेरे complex में महले में security guards होते हैं, जो मेरा रक्षा करते हैं, I feel safe, security का मतलब है, you should feel safe, कि कोई है तुमको बचाने के लिए, so collateral security, तो सर डिवेंचर के मामला में safe होना है, क्यों नहीं, आप किसी को पांच लाख रुपया अपना दे दियो, या पंदरा लाख रुपया दे दियो, या डेड़ करोड रुपया दे दियो, आपके पैसे की safety आपको चाहिए या नहीं चाहिए, सामने आ लेने कहां interest देंगे, 12% interest देंगे, वन यहर तक तक तो दिया, उसके बाद वो interest दे नहीं रहा है, अब वो interest नहीं दे रहा है तो आपका डेड़ करोड रुपया तो भी at a stake, पता नहीं हो क्या हो गया, वो डेड़ करोड गया, तो यू वांट टू फील सेफ, तो आएए देखते हैं, और और को लाटरल का मतलब क्या होता है, ठीक है, कुछ देर में आपको समझ में आ जाएगा कि और को लाटरल का मतलब क्या होता है, को लाटरल सेक्यूररटी means secondary, और सपोर्टिंग सेकुरिटी फोर लून लोन किस ने दिया है भई मिस्टर बनवारी ने दिया है Mr. Banwari Mr. Banwari Mr. Banwari को पता क्या डर होता है हम से लोन ले लिया और हमी को बैन कर दिया है बट मेरा नाम Banwari है मैं वार कर लड़ूंगा मैं मेरे एगो को हट कर दिया I means ego मैं हूँ Banwari ठीक है You cannot ban me, I will go for a war क्योंकि मेरे से लोन लिया 1.5 करोड रुपय का 1.5 करोड रुपय का लोन ले लिया इतना सारा लोन ले लिया हम से और अब हमी को बैन कर दिया हमको सपोर्ट मांगता My name is Banwari You cannot ban me ठीक है So collateral security Collateral security means secondary or supporting security for a loan So loan किसने दिया है हमारे बनवारी भाईया ने लोन दिया है ठीक है Okay Which can be realized by the lender In the event of original loan Not been repaid On the due date So who is the lender Banwari is the lender Who is the borrower The company is the borrower ठीक है यहां तक तो सब clear हुए एकदम clear है So collateral security means secondary और supporting security और supporting security So basically supporting security for a loan ठीक है ठीक है ठीक है लोन दिया है बनवारी ने तो उसको support मिलना चाहिए अब इसमें क्या हो रहा है Under this arrangement The borrower Borrower कौन है कौन है borrower Sir company ठीक है agrees that a particular asset or a group of assets will be realized and the proceeds therefrom will be applied to repay the loan in the event that the amount due cannot be paid तो भाया बनवारी ओ जी बनवारी भाया ओ भाया सुनिए अब तो ना वेर्थी परिशान हो रहे है डेड़ करोड का लोन आपसे लिया है ठीक है भाया बड़ा amount है बड़ ये देख रहे हैं भाया ये जो plant देख रहे हैं हमारा पांच करोड रुपिया का plant अगर आपको पैसा नहीं दे पाये ना बनवारी जी इस plant को बेच देंगे ससुरा ये plant किस काम में आएगा आपका पैसा थोड़ी ना हम डूबने देंगे क्या ऐसा सोच लिया बताइए ठीक है तो ये plant को बेच देंगे और पांच करोड का plant बेच दोगे आपको तो अपना डेड़ करोड से मतलब है ना भीया हम बेचेंगे हमारा नुकसान होगा आप काई परिशान हो रहे आप तो सैटिस्पाइड रहिए आप तो सेफ रहिए आप तो सिक्यॉर्ड फील करिए पर अभी फिलाल के लिए हमको भगवान के लिए हमको डेड़ करोड रुप्या दे दीजिए एक बार समझ में आ रहा भाया कुछ आप लोगों को बच्चे मेरे प्यारे ठेक है सर इतना इजी है नहीं समझने आला तो के बात ही नहीं सम्टाइम्स कंपनीज इशू देर ओन डिबेंचर अज को लाटरल सिक्यूरिटी फॉर लोन और अ फ्लक्चुएटिंग ओवरड्राफ्ट अब किसी से लोन ले रखा है किसी से लोन ले रखा है अब उसको यकीन कैसे दिलाएं कि भीया देखो अब काम करो मेरा डिबेंचर ले लो अब डिबेंचर हमने पड़ा था उसमें लिखा रहता है डिबेंचर इस डडेट अग्नॉलजींग डॉक्यूमेंट Debt Acknowledging Document तो कभी-कभी ऐसा होता है कि किसी से लोन लिया हुआ है किसी को कुछ fluctuating overdraft हो रहा है तो हमने उनको दे दिया हमारा debenture When the loan is repaid on the due date these debentures are at once released with the main security in case the company cannot repay its loan and the interest thereon on the due date the lender becomes the debenture holder who can exercise all the rights of a debenture holder So, समझ में आया है बाई collateral security कभी-कभी debenture जो है उसको भी collateral security बना दिया जाता है बट एक बात बताईए यह जो debenture हमने दे दिया है चलो आप secured करिए आपका पाइसा अगर हम नहीं दे पाए तो अलग बात है बट आप इसको रख लिजे एक्स interest as security क्या इस debenture पे इंट्रेस्ट मिलेगा इनको the holder of such debentures is entitled to interest only on the amount of loan but not on the debentures देखो आपसे हमने loan लिया है एक करोड रुपय का ठीक है डिबेंचर भी एक प्रकार का loan ही होता है इनको secure करना है यह विचारे को जो loan दिया है हमको बनवारी भाईया अब बनवारी जी का कहना रहे है इससे चाहतो हम भी debenture ही ले लेते हैं आपके company का तो कम से कम कुछ तो था debenture का थोड़ा सा बनमेना सांती रहता है ठीक है अब ठीक है कोई बात नहीं कोई बात नहीं पिर debenture तुमको security के लिए चाहिए ले बीटेस यह बनवारी अब इनके लोन पर बहुत थेला कि और बारा पर्सेंट इंट्रेस्ट तो भरोसा tough यह ठीक है अन को लोन का इंट्रेस्त इनको दे रहें अब यह ऐसा थोड़ी नहीं कि लिगे рек्देशे मेंच बहूंत हमको इंट्रेस्ण ऐसा बोलेंगे तो गलत हो जाएगा ठीक है तो ऐसा नहीं बोलेंगे और कल्प को अगर हम लोन इनका नहीं चुका आप आए टाइम पे तो लो भाईया तुमको डिवेंचर तो दे दिया है Accounting Entries देख लेते, there are two methods of showing these type of debentures in the accounts of a company. Method 1 Under this method, no entry is made in the books of account of the company at the time of making issue of such debenture. In the notes to accounts of balance sheet, the fact of the debentures being issued and outstanding company is shown by a note under the liability secured. So, this is method number one. Under this method, no entry is made in the books of account of the company at the time of making issue of such debenture. ठीक है, क्योंकि actual में क्या हमको interest देना है debenture पे, समझेगा बात को, नहीं देना है. ठीक है, in the notes to accounts of balance sheet, but हमने तो issue कर दिया है, तो यह fact है, यह खबर जो fact है, जो हकीकत है, the fact of the debentures being issued. एक तो हम लोग accounting नहीं कर रहे हैं, ठीक है, no entry is made in the books of accounts. सोच के देखिये, issue हुआ है, fact है कि issue हुआ है, but no entry is made in the books of account of the company at the time of making issue of such debentures. फिर full stop है दियो, धियान दिजेगा, full stop. आप बोलने, in the notes to accounts of balance sheet, the fact, the fact of the debenture being issued and outstanding is shown by a note under the liability secured. आईए, आईए, इलस्ट्रेशन देखिये. X Limited, obtains a loan of from IDBI, IDBI, we all know IDBI is a big bank, of 100 lakhs. देखो भईया, 100 lakhs में होता है, 1, 2, 3, 4, 5. तो हम तो ऐसी पढ़ते हैं. यहां पर है 50, so 100 lakhs. गरीब अदमी घबरा जाते हैं भईया इतना बड़ा बड़ा amount देखकर, ठीक है? तो आप लोग मेरा मजाक नहीं उड़ा सकते हैं यहां. X Limited obtains a loan from IDBI of 100 lakhs, giving as collateral security of 150 lakhs. of 10 each, 14% first mortgage debentures. अब देखो भी, IDBI से हमने loan लिया 1 crore का. IDBI को security के लिए हमने 1.5 crore का debentures दिया. ठीक है 14% हो सकता है कि IDBI से हमने जो loan लिया उसका 12% ही interest देना हो. ठीक है? अब security के तौर पे एक तो एक करोड के जगा 1.5 crore और 14%. यह सब होता है क्योंकि अब मेरे को पैसे का सकत दरकार है. अब IDBI bank किस आधार पे आपको एक करोड रुपया दे दे बताईए तो. तो भी आधार चाहिए यह लेजिए आधार. अब आधार का बात नहीं करते हैं. ठीक है? तो यह solution देखते हैं. तो solution तो अपने को पता है कि method 1 में in the notes, in the notes to accounts of balance sheet of x limited, it is shown as follows. Notes to accounts of x limited as at includes long term borrowings secured loan IDBI यह एक क्रोड रुपय लिया हमने हाजी लिया. अब देखो नीचे में लिख जे. a collateral secured by issue of 1 crore 50 lakh 14% first mortgage debentures. बस इतना सही तो काम करना था भाया. अब आये method 2 में. under this method, under this method, the following entry is made to record the issue of such debentures. कुछ entry कर रहे हम लोग, क्या बात है? the following entry. अरे यह क्या? suspense, debentures, suspense account. तो जो भी percent of debentures है. अजी suspense हो गया, जी suspense. अजी सुबह तक तो science में थे, शाम को non-science हो गया. एक ऐसा ही पुराना कविता याद आगया था जी. तो suspense है, suspense. Is this making any sense to you? और it is making nonsense for you? अरे nonsense तो गया होगी, अपने अपने, मैंने तो नहीं किया. तो इसका में तो कुछ ना को sense है इसमें. क्योंकि nonsense तो डरके भाग गया है. तो क्या sense है जी इसमें? देखो भई, यह जब भी हम debenture suspense लिख रहे हैं, क्योंकि यह हमारे internal coding है, समझ लिजा. ठीक है? तो देखो क्या लिखा हुए? The debenture suspense account will appear on the asset side of the balance sheet. under other non-current assets and debentures on the liability side of the balance sheet. when the loan is repaid, the entry is reversed in order to cancel it. तो कुल मिलाके बज़ balance sheet में, जब अपने balance sheet को देखेंगे, और balance sheet में यहाँ पर अपने देख रहे हैं debenture suspense account. और उसी का corresponding अपने को let's say 12% debenture account. अब समझ लो suspense account में है 5 क्रोड, तो यहाँ पर भी समझेजे, अगर 15 क्रोड भी है, तो अपने को समझ में आ जाएगा कि इस 15 क्रोड में, यह 5 क्रोड तो चलो यह किसी ना किसी को कहीं collateral security दे रखा है, इस तरीके से balance हो जाएगा, तो original अपने को समझ में आ जाएगा कि भी 10 क्रोड ही है, सो बाकी देखते हैं कैसे लिखना है, illustration no.9 अपने help करेगी illustration no.9 Taking the same information of illustration 8, the entry on issue will be as follows, debenture suspense account debit 1.5 क्रोड रुपया, to 14% mortgage debentures account 1.5 क्रोड रुपया, यह है journal, आये balance sheet में, balance sheet ध्यान से देखिएगा, so equity and liabilities, non current liabilities, long term borrowings, 10.5 क्रोड रुपया, one में जाके देखते हैं, तो जी 10.5 क्रोड रुपया, secured loan, IDBI, लिया तो था हमने 1 क्रोड रुपया, IDPS, 14% mortgage debentures, 1.5 क्रोड का, जो हमने collateral दिया है, तो यह दोनों add हो जा रहे हैं यहां पर, धाई हो गया यह, 2.5, so basically, हमारा credit side, 1.5 क्रोड से, प्लस हो गया है, ठीक है, अपने को पता है, यह side plus होगा, इस side को भी plus करना जरूरी है, इस side को भी हम लोग plus करेंगे, इस side को plus करने जा रहे हैं हम लोग, non current assets, other non current assets, 1.5 क्रोड रूपया, current assets, cash and cash equivalent, 1 क्रोड रूपया, यह जो 1.5 क्रोड रूपया है, note number 2, ध्यान दीजेगा आपको क्या लिखना, other non current assets, इसके heading के नीचे जाए रहे हैं, बस आपको अगर exam point of view से याद रखना है, तो आपको heading याद रहना चीए बस इसी का number मिलने वाला आपको, आपको, so debenture suspense account, issue of this as collateral security as per contra, students should note that the method 1 is more logical from the accounting point of view, therefore it is advised to follow method 1, method 2 थोड़ा साप लोगों को भी complicated लग रहा होगा, इस सर हमने loan 1.5 करोड का लिया, loan हमने लिया 1.5 करोड का और यहां दिखाने 2.5 करोड का, तो सर हमने और ऐसे ही हमने हमारा collateral दिया है, पैसा तो आया ही नहीं उसमें, ठीक है, अगर पैसा आता तो bank debit होता है, पर यहां debit हम लोग क्या कर रहे हैं, हम लोग debenture suspense account को debit कर रहे हैं, कि ले भाईया पैसा तो आया नहीं, सोचते रहो, यह क्या चीज़ का debit है सोचते रहो, बस जबरदस्ती का asset बनके बैठा हुआ है, ठीक है जबरदस्ती का, यह illogical लगता है, सर यह कैसा asset ठीक है, बट जो होता है वो हमने दिखा दिया आपको, कि आपको, यह जो चार्णीज़ का आपको, अपको, यह जबर लगता है, यह दो जो हमने पीक है, यह जो हमने दिखा उसे हैं, अधियन झेलं मेरा झाली बटरो ना review प्रप्रापन करें अर्ड़न करें करें दो जो प्रप्राफन करें अर्ड़न है झाल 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 झाल